Uttarakhand Ki Nauni के साथ आज हैं अपराजिता संस्था की संस्थापक फाउंडर Rajani Sinha जी। तो रजनी जी, Uttarakhand Ki Nauni प्लेटफॉर्म पे आपका हार्दिक स्वागत है।
जी नमस्कार।
रजनी जी, प्लीज़ बताइए Uttarakhand Ki Nauni के दर्शकों को कि अपराजिता कैसे महिलाओं और बच्चों के लिए विशेष कार्य कर रही है।
नलिनी जी, ऐसा है कि जो हमारे समाज के निम्न वर्ग की महिलाएँ हैं, मुख्य रूप से फोकस तो मेरी उनके लिए ही होती है और उद्देश्य ये है कि सिर्फ उन्हें आर्थिक रूप से ही सबल ना बनाया जाए, बल्कि मानसिक और शारीरिक रूप से भी उन्हें स्वस्थ और स्वस्थ और सुदृढ़ बनाई जाए, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है कि उनकी खान पान, उनकी रहन सहन और उनकी सोच क्या है, इस पे काम किया जाए।
जी।
और मुख्य रूप से मैं इसी पे काम करती हूँ। उन्हें सबलता तो देनी ही है, सबलता तो सबों को चाहिए, वो निम्न क्लास से लेके उच्च क्लास तक की महिलाएँ हैं, सब चाहती हैं कि आर्थिक रूप से सबल हों, लेकिन मुख्य उद्देश्य ये होता है कि सबलता के साथ साथ क्या मानसिक रूप से भी उन्हें एक आधार दी जा रही है या क्या शारीरिक सबलता भी उन्हें मिल रही है। और सबसे बड़ी बात है कि उनके पास इसकी जानकारी नहीं होती, उन्हें नहीं पता कि उनका रहन सहन क्या होना चाहिए, उनकी खान पान क्या होनी चाहिए, उनके रहने का तरीका क्या होना चाहिए, क्योंकि इसकी समझ तो एक अच्छे परिवार की महिलाओं तक नहीं है, उन्हें भी नहीं पता है, क्योंकि वो बच्चों पे ध्यान देती हैं, अपनी फैमिली पे ध्यान देती हैं और बड़ी सुदृढ़ता से सफलतापूर्वक इसे चलाती हैं। उन्हें ये नहीं कहा जा सकता है कि यहाँ कहीं कमी है। कमी कहाँ आती है? उनके खुद के रख रखाव में। सारे काम वो करेंगी, लेकिन जब उनकी बात आती है तो यहाँ वो पीछे हो जाती हैं। नतीजा क्या होता है कि 40 से 45 की उम्र पहुँचते पहुँचते उनके शरीर की स्थिति तो खराब होती ही होती है, मानसिक रूप से भी वो इतनी ज़्यादा सुदृढ़ और इतनी सशक्त नहीं रह पाती। तो घर में जब एक औरत की भूमिका बहुत सबल नहीं होती तो फिर परिवार की स्थिति भी चरमरानी शुरू हो जाती है। तो मेरा उद्देश्य ये है नलिनी जी कि हमें सबसे पहले खुद पे ध्यान देना चाहिए, अपनी सोच पे, अपनी रहन सहन पे, अपनी रख रखाव पे, अपनी खान पान पे। सबसे पहले हमें खुद पे ध्यान देना चाहिए।
यदि हम स्वस्थ हैं, यदि हम सबल हैं, तो स्वाभाविक है कि हमारी फैमिली भी स्वस्थ होगी, उसका भी एक सुंदर स्वरूप तैयार होगा। और इस तरह से आप सिर्फ अपने परिवार की ही सुंदर रूपरेखा नहीं तैयार कर रहे, बल्कि एक सुदृढ़ समाज की भी रचना तैयार कर रहे हैं, जो समाज मिलके एक शहर बनता है, एक जिला बनता है और एक सुंदर सा देश का रूप तैयार होता है। तो हमारे देश के निर्माण में महिलाओं का बहुत बड़ा योगदान है और मुझे लगता है कि ये बहुत बड़ा कार्य है, बहुत विशाल कार्य है। इसकी अगर शुरुआत करें तो पता नहीं कि इसकी अंत कब और कहाँ हो पाएगी।
जी।
तो ये बहुत आवश्यक है कि हम महिलाओं को सबसे पहले खुद पे ध्यान देना चाहिए। इतना ही नहीं, जो बच्चियाँ एडोलेसन एज की हैं, मतलब क्लास एट से लेके ट्वेल्थ तक की, उन बच्चियों के लिए हम लोगों के पास कार्यशाला होती हैं, वर्कशॉप होता है, जिसके तहत उनके लिए मैं पढ़ाती नहीं हूँ उन्हें उन्हें लेकिन हाँ, उनमें ये समझ ज़रूर मैं डालना चाहती हूँ कि वो बच्चियाँ अगर उनके हाथ में घर वालों ने मोबाइल दिए हैं तो मोबाइल पे सिर्फ मैसेजिंग और गेमिंग और नेट को उसके दुरुपयोग ना करें, बल्कि नेट के सदुपयोग भी हैं। वो ज़रूर नेट चलाएं, वो ज़रूर व्हाट्सएप चलाएं, लेकिन सिर्फ दोस्तों से चैटिंग करने के लिए नहीं, बल्कि नेट के जो सदुपयोग हैं, जो यूज़ है, उस पर भी वो ध्यान दें और घर बैठे सारी दुनिया की जानकारी ले लें। क्योंकि ऐसा नहीं है कि एक कमज़ोर तबके में रहने वाली सारी की सारी बच्चियां बेकार हैं, ख़राब हैं और उनके पास दिमाग नहीं है, ऐसा नहीं है। उनमें भी बहुत सारी बच्चियां ऐसी हैं जो कि पढ़ने में बहुत अच्छी हैं, बहुत सबल हैं, बस उन्हें मार्गदर्शन नहीं मिलता। तो वहाँ पे जी।
मैम, आपने एडोलसन बच्चों की बात कही और आप उनके लिए विशेष कार्य भी कर रही हैं एजुकेशन को लेके, क्या कुछ करती है आपकी संस्था?
एक्चुअली इसके लिए यहाँ पे जो गवर्नमेंट गर्ल्स कॉलेज हैं, स्कूल्स हैं, वहाँ पे हम लोगों की विज़िट होती है। हमारी छोटी छोटी कार्यशाला उनके लिए चलती है, जहाँ पे उन बच्चियों के लिए प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किए जाते हैं और वहाँ पे उन्हें ये बात बताई जाती है कि शिक्षा के अलावा भी और क्या-क्या महत्वपूर्ण है आपके जीवन में। मतलब नटसेल में समझे नलिनी, तो मैं उन्हें मानसिक और शारीरिक सबलता देने की कोशिश करती हूँ कि पढ़ाई तो अलग बात है, आप फिफ्टी से एटीज़ परसेंट लाएं, लेकिन जब तक मानसिक रूप से आप सबल नहीं होंगे तब तक आपकी विकास नहीं हो पाएगी। तो मेरा मुख्य उद्देश्य ये होता है कि उनकी जो एक विज़न है वो बहुत मजबूत हो, सुदृढ़ हो और उनमें ये समझ हो कि उन्हें आगे क्या करना है, उनके लिए अच्छा क्या है, उनके लिए बुरा क्या है और कौन से रास्ते अपनाने हैं उन्हें।
तो अगर कोई बच्ची आपके इस प्रोग्राम से जुड़ना चाहती है तो कैसे जुड़े?
अगर कोई बच्ची मेरे साथ जुड़ना चाहती है तो हमारी ऑलरेडी टीम है, हमारे साथ अ, हमारी फ्रेंड्स ही हैं जो साथ में जुड़ी हुई हैं, जो साथ में काम कर रही हैं। जैसे कि उस दिन के कार्यक्रम में भी मैं बताई, सीमा सिंह जी हैं, परविंदर कौर जी हैं, अनीता जी हैं, जो कि एक बहुत अच्छा बुटीक चलाती हैं और उस बुटीक के तहत वो ऐसा नहीं है कि सिर्फ बड़े लोगों के लिए ही काम करती हैं, जो कमज़ोर तबके की फैमिलीज हैं उनके लिए भी बहुत सारे काम उन, उनके लिए किए जाते हैं। तो अगर ये बच्चियां हम लोगों के साथ जुड़ें तो जो पहले मोरल साइंस, पहले क्यों अभी भी सरकारी स्कूल में मोरल साइंस पढ़ाई जाती है, तो हम लोग की कोशिश होती है कि जो मोरल वैल्यूज़ हैं उस पर उन्हें काम दिया जाए और उन बच्चियों में कुछ स्किल डेवलप की जाए। जैसे कि कुछ स्किल डेवलप आपने करा तो उस उसे फिर फ्लोरिस्ट कैसे करना है, उसे एक अच्छा प्लेटफॉर्म कैसे देना है, तो आपको मैन्युफैक्चरिंग से लेके मार्केटिंग यूनिट तक की जानकारी होनी चाहिए। तो इनके छोटे-छोटे वर्कशॉप भी चलाए जाते हैं जहां उन्हें इस तरह की जानकारी दी जाती है।
स्किल डेवलपमेंट में क्या क्या कराते हैं आप लोग?
स्किल डेवलपमेंट में कोशिश ये है कि आ, सबसे पहले लड़कियां जो हैं उनके जो बुक्स हैं, उनके कॉपीज़ हैं जो पुराने हो जाते हैं, तो ये ये कोशिश होती है कि उसके मार्फत वो अच्छी पैकेट्स वगैरह बनाने बनाने की कोशिश करे, ये सब चीज़ सीखें। उसके बाद उनके जो पुराने जो बुक्स वगैरह होते हैं उन बुक्स को सही जगह भेजी जाती है जो जूनियर क्लास के बच्चे होते हैं, ताकि उन बच्चों को निःशुल्क ये किताब कॉपी मिल सके। इन लड़कियों को मार्केटिंग के स्किल सिखाए जाते हैं कि अगर आप कुछ बनाना, जैसे कि जो थोड़े निम्न तबके की बच्चियां होती हैं, मुझे लगता है उनमें सुदृढ़ता ज़्यादा होती है, खास करके मध्यम वर्ग और उच्च वर्ग की बच्चियों के, क्योंकि इनके रख रखाव, पालन पोषण और उनके जो तरीके हैं बहुत फ़र्क होता है। तो वो जो बच्चियां होती हैं बहुत जल्दी कैच करती हैं, बहुत कुछ सीखना चाहती हैं, करना चाहती हैं और बहुत सारी जानकारी होती भी है। तो अभी तो पेंडेमिक चल रहा है और लॉकडाउन के टाइम में बहुत जगह है कि फेस टू फेस हम नहीं बात कर सकते, तो बहुत सारे प्रोग्राम ऑनलाइन हमारे चलाए जाते हैं, वर्कशॉप ऑनलाइन चलाए जाते हैं अपना, जैसे छोटे छोटे धूप अगरबत्ती बनाना है, अचार बनाना है, पापड़, ये तो खैर महिलाएं करती ही करती हैं। ये बच्चियां सुंदर सुंदर कार्टून बनाती हैं, अच्छे अच्छे डिज़ाइन तैयार करती हैं, हैंडमेड बहुत डेकोरेटिव आइटम बनाती हैं। तो बस ज़रूरत ये होता है कि उन्हें थोड़ा सा ग्रूम किया जाए, क्योंकि उन उनके पास प्रेजेंटेशन नहीं होता, इस चीज़ की उन उनके पास अकल नहीं होती, बेसिक जो है उनका जानकारी है। तो हम लोगों का काम यही होता है कि उन्हें स्किल दी जाए, ग्रूम की जाए और एक अच्छी प्रेजेंटेबल थॉट्स के साथ ऑब्जेक्ट्स को कैसे सामने लाना है इसकी जानकारी उन्हें दी जाए, जिस पे हम लोग काम करते
मैम, जैसा कि अपराजिता संस्था हर साल अवार्ड फंक्शन भी कराती है, तो उसके लिए किस तरह की महिलाओं को चुना जाता है, कैसे वो आवेदन कर सकती हैं?
हैं। एक्चुअली अपराजिता जैसे नाम आप सब जान रहे हैं, अपराजिता, जी हाँ, मतलब महिला का वो स्वरूप जो कभी पराजय होना सीखा ही नहीं।
पराजित नहीं होने वाली।
जी।
तो जो महिलाएँ शहर में रह रही हैं, अच्छे क्लास की हैं और बहुत बढ़िया काम कर रही हैं, इन्हें दिक्कत नहीं, इन्हें तो एक्नॉलेजमेंट मिल भी रही है और बहुत अच्छी एक्नॉलेजमेंट मिल रही है। लेकिन वो महिलाएँ जो आ, बड़े शहरों से दूर हैं, छुपी हुई हैं, एक तरह से कहें कि छुपी हुई प्रतिभा को सामने लाने की कोशिश है अपराजिता, तो उस तरह की महिलाओं को एक्नॉलेज की जाती है और हम लोग चाहते हैं कि उन्हें सम्मानित करें।
जी।
सम्मानित सिर्फ इसलिए नहीं किया जाता कि वो बहुत अच्छा काम करती हैं, सम्मानित करने का मुख्य उद्देश्य होता है कि जब हम एक महिला को एक्नॉलेज करते हैं तो उसके साथ एक लंबी कतार पहुंचती है, उनके पीछे जो महिलाएं हैं और वो इनकी फुटप्रिंट फॉलोअर्स बनती हैं और वो महिलाएं भी चाहती हैं कि वो भी बढ़िया काम करे, अच्छा काम करे, उन्हें एक्नॉलेज की जाए, क्योंकि एक्नॉलेजमेंट और कॉम्प्लीमेंट्स ये सब किसे नहीं पसंद होता, सब चाहते हैं कि सबको एक्नॉलेजमेंट मिले।
जी।
तो कोशिश यही है कि जो हमारे पहाड़ों की, जैसे उत्तरकाशी है, कोटेश्वर है, बागेश्वर है, टिहरी है, अपना इन सब जगह रुद्रप्रयाग है, तो उन सब जगह की हैं वो महिलाएं जो कि वहाँ पे छुपी हुई हैं, कितनी है जंगलात पे बहुत अच्छा काम कर रही हैं, गर्मी के टाइम में भी जंगल में रहती हैं, अपने गांव में रहती हैं और पूरी अपनी टीम उन लोगों ने बना रखी है। कितनी है जो कि अपनी गांव की गांव लेके महिलाओं की महिलाओं का एक पूरा गिरोह अपना पूरा तैयार की हैं और बहुत मेहनत कर रही हैं उन महिलाओं को सबल बनाने में, उन्हें आगे बढ़ाने में। बस दिक्कत ये होती है कि उनके पास मार्केटिंग नहीं है, तो हम लोग की कोशिश होती है कि उन्हें हम मार्केट यहाँ से दें।
तो अगर आप भी लाइफ में कभी पराजित नहीं हुए हैं, आप मानते हैं कि आप लगातार लड़ाई लड़ रहे हैं, तो आप भी अपराजिता के लिए आवेदन कर सकते हैं और Uttarakhand Ki Nauni के माध्यम से आप रजनी मैम तक पहुंच सकते हैं। ये खूबसूरत जानकारी देने के लिए और महिलाओं को, लड़कियों को इस तरह से मोटिवेट करने के लिए, Uttarakhand Ki Nauni से जुड़ने के लिए मैम आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी धन्यवाद नलिनी जी।
Uttarakhand Ki Nauni को लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें प्लीज़। Thank you.